तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 20 जून 2020 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रह नक्षत्र व चंद्रबल के प्रभाव के कारण आज 12 में से 6 राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। तो आज इन 6 राशियों में हैं मेष, वृषभ, कर्क, कन्या, वृश्चिक और मीन राशि वाले लोग। वहीं अन्य 6 राशि वालों को आज मिश्रित परिणाम मिलेंगे। तो आज आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत रोहिणी नक्षत्र से होगी और आज वृषभ राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज आपको क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि आज का दिन आपके लिए शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलती रहे। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज जॉब और बिजनेस करने वालों को विशेष फायदा मिलने के योग हैं। नए लोगों से मुलाकात के योग बन रहे हैं। पुरानी मेहनत का फायदा आज आपको अवश्य मिल पाएगा। आपकी उम्मीदों और कोशिशों में बहुत अच्छा तालमेल बना रहेगा। कामकाज के मामलों में जो सलाह आज को आपको मिलेगी वह आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी। आप वर्तमान स्थिति को समझ पाएंगे और भविष्य के बारे में आपका अनुमान ठीक-ठाक रहेगा। कुछ लोगों के साथ गंभीर बातचीत के दौरान आपके मुंह से कोई ऐसी बात निकल सकती है जो समस्या बढ़ाने का काम कर सकती है, इसलिए आज आपको थोड़ा सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता है। आज परिवार की जो परेशानियां हैं उनको अनदेखा आपको नहीं करना चाहिए। परिवार वालों को महत्व अवश्य देना चाहिए। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें, शनि देवता को तेल से स्नान करावें और काले वस्त्र, काली ध्वजा अर्पण करें, काले उड़द, काले तिल काले वस्त्र में रख करके दान करें और शनि देवता को मिठाई का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके भगवान शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ओम शम शनिश्चराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज मिला जुला परिणाम आपको मिलने वाला है। काफ़ी आप प्रसन्न भी रहेंगे और भव्यता व सभ्यता पर जोर अधिक रहेगा। खर्च और निवेश आपका बढ़ा हुआ रह सकता है। लोगों से आपको सराहना व सम्मान मिलेगा। यात्रा में सतर्कता आपको रखना चाहिए। अनजान लोगों से करीबी बढ़ाने में सावधानी रखें। मित्रों का साथ आपको मिल पाएगा, उनके साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। बिना वजह किसी से विवाद करने से बचना चाहिए। बेवजह आपका झगड़ा आज हो सकता है। साथी और वरिष्ठों का सहयोग वैसे आपको मिलेगा। आर्थिक रूप से दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। कार्यस्थल पर थोड़ा सचेत रहने की आपको आवश्यकता रहेगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दीपक जलावें। शनि महाराज की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शनि देवता को ग्यारह शमी पत्र अर्पण करें। शनि देवता को हलवे और मिठाई का भोग अर्पण करें। एक पान का बीड़ा और श्रीफल अर्पण करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ओम मंदाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। किसी जरूरी काम को आप जल्दी करने की कोशिश कर सकते हैं, साथ ही उसमें आपको सफलता भी मिलने के योग हैं। और जो लोग इंजीनियर इंजीनियर हैं उन्हें विदेश से जॉब के लिए कोई ऑफर मिल सकता है। इस राशि के विद्यार्थी वर्ग अगर ग्रुप बना करके स्टडी आदि करते हैं तो उनके सभी प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे और सफलता मिलेगी। कार्यक्षेत्र में आपको कोई नया प्रोजेक्ट मिलने के योग हैं। आपके जीवन में प्रेम की बाहर रहेगी। एक्स्ट्रा मटेरियल अफेयर के योग रहेंगे, हालांकि उसमें आपको बचकर रहने की आवश्यकता रहेगी। किसी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो आज आपको थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। तो बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दीपक पान के ऊपर जलावें। शनि महाराज की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। काले वस्त्र काली ध्वजा अर्पण करें। एक काले वस्त्र में काले तिल और काले उड़द और लोहे का टुकड़ा रख करके शनि देवता के मंदिर में रखें। शनि महाराज को पान का बीड़ा, ऋतुफल अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि महाराज के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम श्री रवि पुत्राय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा। कारोबार में आ रही परेशानियों के समाधान के लिए किसी खास से आपको सहयोग मिलने के योग हैं। आज आपको एक्टिव रहने की आवश्यकता रहेगी। जरूरी काम पहले पूरा कर लें, वरना समय धीरे धीरे आंखों के सामने निकल जाएगा। अंत में आपको निराशा ही हाथ लगेगी। अच्छा होगा कि किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद आप ले लें। इस राशि के छात्रों को आज गुरुजनों से मार्गदर्शन प्राप्त होगा और विवाहित लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी फायदेमंद है। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। तो बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दीपक जलावें। शनि देवता की गंध, पुष्प, अक्षत के द्वारा पूजन करें। 21 की मात्रा में शमी पत्र अर्पण करें। लाल पुष्प की माला अर्पण करें। शनि महाराज को मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक पान का बीड़ा और श्रीफल अर्पण करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम यमाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। तो सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कैरियर के मामले में आपके लिए दिन काफ़ी फायदेमंद है। कोई अच्छी खबर आपको मिल पाएगी। बेरोजगार लोगों के लिए दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात के योग हैं। आज कामकाज काफ़ी अच्छा रहेगा। काम का दबाव भी ज़्यादा रहेगा। आप धैर्य रखें। किए गए कार्यों के अच्छे नतीजे आपको अवश्य मिलेंगे। बिजनेस या कार्य क्षेत्र संबंधित यात्रा के योग हैं। काम भी आपके पास बहुत रहेगा। पैसों को लेकर पार्टनर से आपकी अनबन होने के योग रहेंगे। आज आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। पार्टनर के साथ खरीदारी होगी, विवाद के योग बनेंगे। मौसम संबंधी बीमारियों से आप परेशान हो सकते हैं, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दीपक जलावें, शनि महाराज को तेल से अभिषेक करावें, पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें।
शनि देवता को ग्यारह शमी पत्र अर्पण करें और शनि महाराज को पीली मिठाई का भोग अर्पण करें, एक पान का बीड़ा अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम पिंगलाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज सभी के साथ आपका तालमेल काफ़ी बेहतर रहेगा। सामूहिक तौर पर किए जाने वाले कामों में आप काफ़ी सफल रहेंगे और समाज में भी यदि आप सहयोग करते हैं तो आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आपकी कोशिशें सफल रहेगी। आज आपकी ऊर्जा चरम सीमा पर रह सकती है और कोशिशें भी पूरी होगी। जो काम आप हाथ में लेंगे उसमें आराम से आपको सफलता मिलने के योग हैं। प्रेमी या जीवन साथी को कोई महंगी वस्तु गिफ्ट देने से आपको बचना चाहिए। पैसों के मामले में आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। आप जिस समस्या को आसान समझ रहे हैं वह थोड़ी सी कठिन और हो सकती है, इसलिए आज आपको थोड़ा सा धैर्य धारण करके काम करने की आवश्यकता है। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दीपक जलावें और शनि महाराज की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक पूजन करें। शनि देवता को ग्यारह समी पत्र अर्पण करें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, काली ध्वजा काले वस्त्र अर्पण करें और बेसन से बनी हुई वस्तुओं का भोग अर्पण करें। एक पान का बीड़ा अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम श्री रवि पुत्राय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको किस्मत का साथ मिलने के योग हैं, सोचे हुए काम समय पर पूरे होने के योग हैं, अचानक धन लाभ के योग भी आपके लिए बन रहे हैं, कर्जा लेने की कोशिश कर रहे हैं तो मंजूरी मिल पाएगी, मौज मस्ती के अवसर आपको मिलेंगे, कैरियर के मामलों में किस्मत का साथ अच्छे से मिल पाएगा। कैरियर में आगे बढ़ने पर विचार कर रहे हैं तो अपने सोशल कॉन्टेक्ट टटोलने की कोशिश अवश्य करें। आज कुछ लोग आपके लिए खास साबित हो सकते हैं। आपका पूरा ध्यान खुद पर अधिक रहेगा। अपने क्रोध पर काबू अवश्य रखें, वरना बने बनाए काम भी आज आपके बिगड़ सकते हैं या आज आपके कामकाज में देरी से आप परेशान व तनावग्रस्त हो सकते हैं। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में आटे का तेल का दिया जलावें, शनि देवता को तेल से अभिषेक करावें, पुनः गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करके शनि देवता को 21 की मात्रा में शमी पत्र अर्पण करें, काले वस्त्र काली ध्वजा अर्पण करें, शनि देवता को उड़द अर्पण करें और बेसन से बनी हुई मिठाई का भोग अर्पण करें, एक पान का बीड़ा अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम श्री रुद्र गणाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका दिन उत्तम रहने वाला है। आप अपने डेली रूटीन में बदलाव कर सकते हैं, परिवर्तन करना आपके लिए ठीक है। आप अपने साथियों को संतुष्ट रखने की कोशिश कर पाएंगे, इस कोशिश में सफल भी रहेंगे और इस राशि के विद्यार्थी वर्ग को कैरियर में सफलता के अच्छे योग रहेंगे। आप कोई ज़रूरी प्लानिंग आज कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय व्यतीत होगा। किसी नए काम पर सोच विचार आज आप कर सकते हैं या नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। मिट्टी के बर्तन में पंछियों के लिए पानी भर करके रखें। कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता के योग बनेंगे। आज आपको सोच समझ करके कार्य व्यवहार थोड़ा सा करने की आवश्यकता रहेगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में आटे का तेल का चार मुखी दीपक जलावें, शनि महाराज को तेल से अभिषेक करावें, पुनः शुद्ध जल से स्नान करावें और शनि देवता को काले वस्त्र अर्पण करें, एक यज्ञोपवीत अर्पण करें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, ग्यारह की मात्रा में शमी पत्र अर्पण करें, पान, ऋतुफल, मिठाई, पंचमेवा का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम मंदाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। तो धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप काम के प्रति बेहद एक्टिव रहेंगे। कई दिनों से पेंडिंग काम पूरे होने के योग हैं। आज कार्य क्षेत्र में आपकी मेहनत जम मेहनत की जमकर तारीफ हो पाएगी। जरूरतमंद की मदद के लिए आप हर संभव कोशिश अवश्य करें, आपको इसमें अच्छा फायदा मिलेगा। इससे आपके सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आपका पॉजिटिव व्यवहार लोगों को प्रभावित कर पाएगा। आज आपको अपनी सोसाइटी में सम्मान मिल पाएगा, जिससे आप काफ़ी संतुष्ट रहेंगे।
आज किसी नए काम की प्लानिंग आप कर सकते हैं, उसमें भी आपको अच्छी सफलता मिल पाएगी। आज परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। आपको सक्सेस के लिए प्लानिंग आज करना चाहिए, इसमें आपको सफलता मिल पाएगी। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में आटे का, तेल का पांच मुखी दीपक जलावें। शनि महाराज की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शनि देवता को गुलाब व चंदन का इत्र अर्पण करें। 21 की मात्रा में शमी पत्र अर्पण करें और शनि देवता को पान, ऋतुफल, मिठाई और हलवे का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धापूर्वक जाप करें। ओम रवि पुत्राय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप किसी को कोई अच्छी खबर सुना सकते हैं। आज आपका नजरिया सकारात्मक रहेगा। नए लोगों से मित्रता होने के प्रबल योग हैं। आप आगे बढ़ सकते हैं। परिवार या पार्टनर के साथ चल रही अनबन खत्म होने की संभावना रहेगी। प्रॉपर्टी संबंधित पुराने मामले सुलझने के योग हैं। पुराने कर्मों का पॉजिटिव नतीजा आज आपको मिलने वाला है। आपके वे सब काम फटाफट निपट पाएंगे जिनकी प्लानिंग आप पिछले कई दिनों से कर रहे थे। आप थोड़े से कंजूस आज हो सकते हैं और कोई आपसे चालाकी भी आज कर सकता है। आज आपको सतर्क रहने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। काम का बोझ अधिक हो सकता है। साथ ही कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा नुकसान होने की संभावना रहेगी, इसलिए आज आपको विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। सफ़ेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में आटे का, तेल का दीपक जलावें और दीपक के नीचे एक पीपल का पत्ता रखें और भगवान शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक पूजन करें। शनि महाराज को यज्ञोपवीत और काले वस्त्र अर्पण करें, काली ध्वजा अर्पण करें और शनि देवता को एक काले वस्त्र में काले उड़द, काले तिल, लोहा रख कर के अर्पण करें। पान, ऋतुफल, मिठाई का भोग अर्पण करें और एक स्टील की कटोरी में तेल में मुख देख करके शनि देवता के मंदिर में दान करें। एक श्रीफल चढ़ा करके भगवान शनि देवता की श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि महाराज के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धापूर्वक जाप करें। ओम यमाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ।
कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी गोचर कुंडली के पांचवें भाव का चंद्रमा आपको मन मर्जी के काम करने के लिए प्रेरित ज्यादा कर सकता है। कई कामों की प्लानिंग आपकी ज़्यादा हो सकती है। नई नौकरी शुरू आप कर सकते हैं या किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। उत्साह आपका बढ़ा हुआ रहेगा, सुस्ती की स्थिति खत्म हो जाएगी। नई ऊर्जा का प्रयोग आपको बकाया काम पूरा करने के लिए, जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए उपयोग करना चाहिए। कोई खास चीज़ आज आपको मिलने वाली है। बिजनेस में कर्मचारियों पर ज़्यादा ध्यान अवश्य दें। कुछ नई चीज़ें आप सीख पाएंगे और आज का दिन मित्रों के साथ अच्छे से व्यतीत होगा। कोई खास फैसला करने के लिए दिन ठीक नहीं है। किसी महत्वपूर्ण कार्य की शुरुआत के लिए भी दिन अच्छा नहीं है। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है। जिम्मेदारियों के बोझ से आपका मूड थोड़ा सा खराब हो सकता है, इसलिए तनाव मुक्त रह करके काम करने की कोशिश करें, आप सफल रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दिया जलावें। शनि महाराज को तेल से अभिषेक करावें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। इक्कीस की मात्रा में शमी पत्र अर्पण करें और शनि देवता को हलवे, मिठाई और बेसन से बनी हुई वस्तुओं का भोग अर्पण करें। एक पान का बीड़ा और श्रीफल अर्पण करें। अनाज अर्पण करें। कर्पूर से शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के इस महामंत्र का एक सौ आठ बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम शम शनैश्चराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बिजनेस और नौकरी में तनाव बढ़ सकता है, इसलिए तनाव मुक्त होने की कोशिश करें। रोजमर्रा और महत्वपूर्ण कार्यों को पूरा करने में मेहनत और भागदौड़ आपकी ज़्यादा हो सकती है। आज आप कोई काम एक साथ ज़्यादा काम करने की कोशिश कर सकते हैं, इस कारण आप तनावग्रस्त हो सकते हैं। किसी भी फैसले में जल्दबाजी करने से आज आपको बचना चाहिए। आज थकान का अनुभव भी आपको हो सकता है, इसलिए आज योग ध्यान का सहारा लेंगे तो शारीरिक और मानसिक रूप से आप काफ़ी स्वस्थ रहेंगे। किसी भी फैसले में जल्दबाजी आप करेंगे तो आपका नुकसान हो सकता है। अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाएंगे तो बेहतर होगा। समाज में सराहना और सम्मान की प्राप्ति होगी। परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। परिजनों के साथ कहीं घूमने फिरने जाने के लिए दिन ठीक है। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। तो लाल रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का, आटे का पांच मुखी दीपक जलावें। शनि महाराज की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शनि देवता को काले वस्त्र, काली ध्वजा अर्पण करें। एक काले वस्त्र में काले उड़द, काले तिल, लोहे का टुकड़ा रख करके शनि मंदिर में अर्पण करें। अनाज अर्पण करें, एक श्रीफल और हलवे और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। पान का बीड़ा चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और शनि महाराज के इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ओम कोणस्थाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।